हेलो एवरीवन, मेरा नाम आशीष और आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं। आज मैं बात करने वाला हूं long term planning के बारे में। long term planning के बारे में मैं पहले भी बात कर चुका हूं, बट आज स्पेसिफिकली फोकस टुवर्ड्स gate, कि जिनका gate ही टारगेट बना हुआ है उन्हें अगले 6 से 7 महीने तक किस तरह से प्लान करके रखना पड़ेगा। तुम्हें आज ही पता रहना चाहिए कि कब तुम्हारा 5 मेजर सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो जाना चाहिए, कब तुम्हें सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज देना है, किस तरह से साइक्लिक रिविजन करना है और कब तुम्हारा full length test series start हो जाना चाहिए, किस तरह से रिवाइज करना है, वो तुम्हारा आज पता नहीं रहेगा तुम्हें तो गलत डायरेक्शन में जाओगे, गलत डायरेक्शन में जा रहे रहोगे तो तुम्हें खुद ही पता रहेगा कि तुम्हारा कोई प्लान नहीं है, तुम खुद ही उतना मोटिवेटेड नहीं रहोगे और on top of that November December में जाके पता चलेगा ओ ये तो किया ही नहीं, ये सब्जेक्ट तो रिवाइज हुआ नहीं, टेस्ट सीरीज़ का टाइम नहीं मिल रहा है। उसके बाद आता है फ्रस्ट्रेशन, उसके बाद आता है डीमोटिवेशन और फिर मन करता है गिव अप करने का। वो तुम्हारे साथ नहीं हो तो एक सही प्लान अभी से बना के चलो। बहुत ज़्यादा मेहनत करने से सिर्फ नहीं होता, मेहनत तो करना ही है, it is necessary, it is not sufficient. उसके साथ तुम्हें प्रॉपर planning भी करना पड़ेगा, प्रॉपर मैनेजमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का तैयारी करने के लिए। तो बेसिकली अगला जुलाई से लेके जनवरी तक 7 महीने जो तुम्हारे हैं उसे मैंने 3 फेज़ में डिवाइड कर दिया है और तुम्हें बहुत ईजिली बता दूंगा कि किस तरह से प्लान करना है। एक प्लान बना के तुम्हें अपने study रूम में रखना ही पड़ेगा ताकि तुम्हारे दिमाग में रहे कब क्या करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो ऐसे वेग भागोगे तो उससे कुछ नहीं होता। सोच समझ के स्ट्रैटेजिक मैनर में सब कुछ करना है। तो पहला फेज़ होगा तुम्हारा जुलाई अगस्त सितंबर, दूसरा अक्टूबर नवंबर और तीसरा दिसंबर और जनवरी। तो पहला फेज़ से स्टार्ट करते हैं। इस फेज़ में तुम्हें बेसिकली कॉन्सेप्ट बिल्ड करने में फोकस करना है। तुम्हें अभी अपना 5 मेजर सब्जेक्ट कंप्लीट करना है। किसी भी ब्रांच में 5 मेजर सब्जेक्ट होता है, उन्हें अभी कंप्लीट कर लो, क्योंकि अगर तुम्हारा मेजर सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया इसी से मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चंस आएंगे, मैक्सिमम मार्क्स इसी से आएंगे, तो तुम्हारा मेन पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, तो थोड़ा तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो 5 मेजर सब्जेक्ट में से जो भी तुम्हारा फेवरेट है उसे स्टार्ट करो, लेकिन तुम्हारा ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि इन 3 महीनों में तुम्हारा ये पांचों सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर तुम्हारा प्रिपरेशन अच्छा है तो अगस्त तक कंप्लीट हो जाना चाहिए, नहीं तो सितंबर तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब फेज़ 1 2 पार्ट में डिवाइडेड है, ये दोनों पार्ट जो है पैरेलली करना है। पहला 5 मेजर सब्जेक्ट कंप्लीट करना है और दूसरा पैरेलली अभी से ही मैथ्स और एप्टीट्यूड स्टार्ट कर दो, ठीक है, क्योंकि मैथ्स और एप्टीट्यूड ऐसा सब्जेक्ट है जो एक दिन या एक हफ्ते में कंटिन्यूअस नहीं पढ़ा जा सकता, उसे तुम्हें पैरेलली करना पड़ेगा, डेली बेसिस में करना पड़ेगा। मैंने सोर्स तुम्हें बता ही दिया है क्योंकि ये ओवर टाइम डेवलप होता है। एप्टीट्यूड क्या है? इंटेलेक्ट, वो ओवर टाइम डेवलप होता है। मैथ्स भी उसी तरह से, वो सिंपल तुम्हारा 11th 12th या बेसिक बीटेक लेवल का रहेगा, तो उसे तुम्हें पैरेलली कंटिन्यूसली करते रहना है। तो ये हो गया फेज़ 1 में तुम्हें क्या करना है। एक शॉर्ट में तुम्हें बता दे रहा हूँ कि किस तरह से तुम्हारा सब्जेक्ट्स कंप्लीट होता है। मैंने पहले भी बात किया, लेकिन हाँ, एक सब्जेक्ट को तब तुम कंप्लीट बोलते हो जब तुम्हारा सब्जेक्ट का क्लास नोट्स बन गया, हर एक चैप्टर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस gate और ईएस का खत्म हो गया। अगर तुम्हारा सिर्फ gate टारगेट है तो ईएस के उन टॉपिक्स को छोड़ दो जो सिर्फ ईएस में आते हैं, लेकिन कम से कम gate के तो ईएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव से भी करना ही है तुम्हें। तो ऐसे करके तुम्हारा 5 सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया। अब ऐसा है कि ये 5 सब्जेक्ट पहले 3 महीने में कंप्लीट हो गया ना, तो अभी उसे रिवाइज करना है। और हाँ, एक और बात, पहला 3 महीना जो है फर्स्ट फेज में, यहाँ तुम्हारा पहला 2 रिविजन कंप्लीट हो जाना चाहिए। कौन सा रिविजन? Cyclic revision. इसके बारे में मैंने बात किया है पहले। तो ऐसे 2 रिवीजन तुम्हारा हो गया 5 मेजर सब्जेक्ट्स का, और उसके बाद तुम्हारा कॉन्फिडेंस बहुत ऊपर रहेगा। सेकेंड फेज में जब तुम आओगे तो वहाँ पे तुम्हारा छोटे छोटे सब्जेक्ट्स, माइनर सब्जेक्ट्स जैसे RAC हो गया, IC engine हो गया, पावर प्लांट हो गया, ये सब तुम आराम से धीरे धीरे करते रहोगे। इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग और प्रोडक्शन भी तुम सेकेंड फेज में कर सकते हो, क्योंकि ये सब ज़्यादा याद रखने वाले सब्जेक्ट्स हैं, ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए। तो उसे थोड़ा बाद में पढ़ना है क्योंकि एग्जाम के पहले तुम्हें ज़्यादा याद रहे। तो कंसेप्चुअल सब्जेक्ट्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है तुम्हारे ब्रांच के लिए, वो फर्स्ट फेज में करना है, और सेकेंड फेज में आके माइनर सब्जेक्ट्स को करना है, और सेकेंड फेज में आके एक और चीज़ करना है, वो क्या? Cyclic revision. वो मैं लेसी एपिसोड्स में आगे जाके बता दूंगा, क्योंकि अभी वो टाइम आया नहीं है, इसलिए मैंने उस पर वीडियो बनाया नहीं है। लेकिन हाँ, साइक्लिक रिवीजन बेसिकली तुम्हें सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज देना होगा। तो जो 5 सब्जेक्ट तुम्हारे 5 या 6 या 4 कुछ भी हो सकते हैं, वो जो तुम्हारे कंप्लीट हो गए थे फर्स्ट फेज में, उसका एक एक करके टेस्ट सीरीज दो, रिवाइज करो, फिर टेस्ट सीरीज दो। इसके बारे में मैंने पहले भी बात किया है। स्टार मार्क क्वेश्चन जो gate और ईएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में थे तुम्हारे, उसे क्या करो, फिर से सॉल्व कर लो एज अ फ्रेश क्वेश्चन, उसे सॉल्व कर लो। अभी इतना ही करो, टेस्ट सीरीज दो, टेस्ट सीरीज में गलतियां खोजो, वीक पोर्शंस में वर्क करो और आगे बढ़ो। फिर जब हम थर्ड फेज में आ जाते हैं, यानी कि दिसंबर और जनवरी में आ गए, ठीक है। दिसंबर और जनवरी में तुम्हें क्या करना है, अभी तुम्हारे मैक्सिमम सब्जेक्ट्स हो चुके हैं, 1-2 माइनर सब्जेक्ट बचे होंगे, इसे पैरेलली कर लो। फर्स्ट फेज में भी 2 पार्ट में तुम्हें करना है, मेजर सब्जेक्ट करते जाना है और मैथ्स और एप्टीट्यूड करते जाना है। सेकंड फेज में 3 पार्ट में क्या, माइनर सब्जेक्ट्स करते जाना है और फर्स्ट मेजर सब्जेक्ट के तुम्हारे रिवीजन होते रहने चाहिए, और तीसरा मैथ्स और एप्टीट्यूड तो चल ही रहा है। अभी तक तुम्हारा मैथ्स एप्टीट्यूड खत्म हो चुका होगा, तो थर्ड फेज में हम घुसते हैं जहां तुम्हें full length test series start करना है। ये तुम्हारा दिसंबर में हो जाना चाहिए स्टार्ट, लेकिन दिसंबर में कम फुल लेंथ टेस्ट सीरीज देना है और जनवरी में ज़्यादा। दिसंबर में बस 4 देना, हर वीक एक देना, ताकि तुम्हें अपने वीकनेसेस पे वर्क करने का टाइम मिले और धीरे धीरे ग्रेजुअली अपना पेस इंक्रीज करना है जनवरी में। जनवरी में तुम आराम से 8 से लेकर 12 दे सकते हो, डिपेंड करता है तुम्हारा कितना इंप्रूवमेंट हो रहा है। अगर इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है तो स्पीड कम करना है, नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट सीरीज देते जाना है। तो फेज़ 3 तुम्हारा मेनली 4 पार्ट में डिवाइडेड रहेगा। एक माइनर सब्जेक्ट्स का साइक्लिक रिविजन, दूसरा फुल लेंथ टेस्ट सीरीज, तीसरा तुम्हारा कुछ एक दो माइनर सब्जेक्ट्स अभी भी बचा रहेगा दिसंबर तक, जनवरी में कुछ भी नहीं बचा रहेगा, लेकिन दिसंबर में कुछ करते रहोगे साइड बाय साइड छोटा मोटा सब्जेक्ट सब तो ठीक है। और चौथा तुम्हारा प्रैक्टिस, क्योंकि अभी दिसंबर आ गया, अभी से तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम प्रैक्टिस में देना है, कम टाइम तुम्हें कॉन्सेप्ट और रिविजन में देना है, ताकि तुम्हारा स्पीड बहुत अच्छा हो जाए, एक्यूरेसी बहुत अच्छा हो जाए। तो प्रैक्टिस के लिए तुम isro प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारा ऑलमोस्ट सारा सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया, तो मिक्स फॉर्म में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करो। PSU previous year question start कर सकते हो, और SK मंडल का क्वेश्चन बैंक्स मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए एक एक करके सॉल्व कर लो। जो सब्जेक्ट तुम्हारा वीक है, सब डिपेंड करता है टाइम पे, तुम्हारे पास कितना टाइम बचा हुआ है उस हिसाब से। तो हमेशा प्रायोरिटी से इस टाइम पे रिवीजन स्टार्ट करेंगे या प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे, जो सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा वीक है उसके प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा करेंगे। तो ये सब तुम्हें फुल लेंथ टेस्ट सीरीज से पता चलेगा। अभी ज़्यादा नहीं सोचना है, एक आइडिया लेके चलना है कि उस टाइम पे तुम किस फेज में रहोगे। मैंने इतना बार gate दिया है तो मुझे पता है कि आगे 4 महीना में क्या होने वाला है तुम्हारे साथ। तुम उसके लिए अभी से रेडी रहो, ताकि तुम्हारे साथ कुछ अनएक्सपेक्टेड नहीं हो जाए कि मतलब पता नहीं ये क्या ही हो गया, सोचा ही नहीं था इसके बारे में, ऐसा नहीं होना चाहिए। तुम प्लान रहो, स्ट्रैटेजिक मैनर से करो। पढ़ाई तो सभी कर लेते हैं, ढंग से पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इस वीडियो को यहीं ख़त्म कर देते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट पे ही ये वीडियो बनाया था। अगर तुम्हारा कोई और रिक्वेस्ट है, कोई टॉपिक है जिस पे तुम चाहते हो मैं वीडियो बनाऊं, तो नीचे कमेंट सेक्शन है, वहाँ पे कमेंट करो। मैं कमेंट देख के वीडियो बनाता हूँ, जिसमें सबसे ज़्यादा लाइक्स रहते हैं उसका वीडियो आ जाता है। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, मुझे अच्छा लगेगा। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।